हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल नोटिफिकेशन को ज़रूर दबाएँ।
Jyotish Ratan Kendra चैनल पर हमारे आप सभी प्रिय दर्शक गणों का बहुत बहुत हार्दिक स्वागत और अभिनंदन। प्रिय साथियों, मैं हूं आचार्य पंडित सर्वदानंद शर्मा। मेरी ओर से भी आप सभी को बहुत बहुत प्यार भरा नमस्कार। तो प्रिय साथियों, आज हम आपको बताना चाहेंगे कि आज के इस कार्यक्रम में जो हम चर्चा करने जा रहे हैं, ये चर्चा हमारी वार्षिक लव राशिफल को लेकर के है। और ये वार्षिक लव राशिफल है आने वाला जो नव वर्ष है 2024, उसको लेकर के। और बताएंगे कि ये वर्ष 2024 आप सभी लगन राशि के जातकों के लिए किस प्रकार के परिणाम लेकर के आएगा। अलग-अलग लगन राशि के हिसाब से हम बात करेंगे, अलग-अलग वीडियोज़ आप तक बना करके देंगे, पहुंचाएंगे। और आज जो हम बात करेंगे वो जो हमारे कर्क लगन राशि के मित्र हैं उनके विषय में बात करेंगे और बताएंगे कि आपकी जो लव लाइफ है वो 2024 में किस प्रकार रहने वाली है या उसमें आपको किस प्रकार के परिणाम मिलने की अधिक संभावना रहेगी। कुछ इस प्रकार की बात आपसे आज हम बताने जा रहे हैं। और साथियों, दूसरी बात ये भी है कि ये जो पूरा कार्यक्रम है लगन राशि पर आधारित है, चंद्र राशि पर आधारित नहीं है। और अभी जो हम आपको बताने जा रहे हैं, सबसे पहले जो कर्क लगन राशि हमारे हैं जातक, उनके विषय में बात करेंगे, कर्क लगन राशि के जातकों के विषय में, और बताएंगे कि इस वर्ष जो आने वाला वर्ष है 2024 में, ये आपके लव अफेयर्स को लेकर के या आपके लव रिलेशंस को लेकर के या मैरिड लाइफ को लेकर के या नो कॉन्टैक्ट सिचुएशन में अगर आप आ गए हैं तो इन सब चीज़ों पर अलग-अलग पॉइंट्स पर डिस्कशन करेंगे आपके साथ। सबसे पहले जो सिंगल जातक हैं कर्क लगन राशि के, उनके विषय में बात करेंगे और बताएंगे कि आप जो सिंगल जातक हैं जिनके लाइफ में अभी तक कोई नहीं आया है या कोई मित्र नहीं बना है या नहीं बनाया है आपने, जो भी वजह है, तो क्या ये वर्ष 2024 इस बात के लिए आपको प्रॉमिस कर रहा है कि भाई आपके जीवन में भी कोई आपका कोई मित्र बन पाएगा जिसको आप पसंद करते हो। तो साथियों देखिए, आप जो सिंगल जातक हैं, बेशक चाहे पिछले पास्ट में जो भी हुआ है उसकी बात करना व्यर्थ है, बात तो 2024 की ही है। तो आपसे बताना चाहते हैं कि जो हमारे कर्क लगन राशि के जो सिंगल जातक हैं, 1 जनवरी 2024 से लेके और ये पूरा वर्ष अगर हम कहें तो ये पूरा वर्ष ही लगभग इस प्रकार का है कि एक तो चाहे पहले आपने इस विषय में विचार किया नहीं किया, लेकिन इस वर्ष तो देखिए भाई पूरा रोमांस आपके अंदर रहेगा, पूरे रोमांटिक मूड में भी आप रहेंगे और रोमांस के विषय में कुछ अधिक विचार करेंगे। मतलब आपका जो माइंड है वो रोमांटिक रहेगा, दिमाग आपका, और आप जिसको पसंद करेंगे या जिसको चाहते होंगे उसको मित्र बहुत आसानी से आप अपना बना पाएंगे। हाँ जी, और खाली मित्र ही बन जाए इतना काफ़ी नहीं होगा, आप उस मित्रता को भी और डे बाय डे उसको एंजॉय करेंगे, उसका आनंद लेंगे और उस रिलेशनशिप को भी, वो भी आपकी मजबूत होगी आपके उस मित्र के साथ। और बताना चाहेंगे कि आपका जो मित्र होगा, जिसको भी आप लाइक करते हैं, जिसके साथ आपका संबंध बनेगा, वो भी उतना ही आपको पसंद करेगा जितना कि आप। तो ये जो एक मित्रता है कर्क लगन राशि के लिए, मैं कहूँगा कि भाई ये जो सिंगल जातक हैं उनके लिए तो ये बहुत लकी ईयर मैं कहना चाहता हूँ कि रहने वाला है, ग्रहों की स्थिति को देखते हुए। अब होता क्या है कि ये तो योग बना हुआ है और योग के आधार पर हम आपको प्रेडिक्शन दे रहे हैं, लेकिन अगर हम कोई एफर्ट ही नहीं करेंगे और फिर ये कहेंगे कि योग तो बना हुआ था, पता नहीं ऐसा क्या हुआ, तो बैठे बैठाए तो कोई चीज़ मिलती नहीं है। यहाँ पर क्या है कि देखिए, ग्रहों का मतलब है कि अगर सपोर्ट मिल रहा है तो ये है कि अगर आप, जैसा कि हम मान लीजिए किसी को पसंद कर रहे हैं, उसके साथ आपकी बातचीत होती है, आप स्टेप लेते हैं आगे, एक के बाद एक, एक के बाद एक, और बढ़ते हैं कदम, तो ग्रह आपको सपोर्ट करते हैं। और अगर ग्रह आपके अगेंस्ट में है या आपको सपोर्ट नहीं उनका मिलना है या नहीं मिल रहा है, तो आप जितना मर्जी आगे बढ़ने की कोशिश करें, जितना मर्जी एफर्ट डालें, जितना मर्जी प्रयास कर लें, तो उसका कोई रिजल्ट आपको वहाँ पर नहीं मिलेगा, क्योंकि आपको ग्रहों का सपोर्ट नहीं है। लेकिन यहाँ पर एक अच्छी बात जो है, वो पॉजिटिव जो साइन है वो यही है कर्क लगन राशि के जातकों के लिए, और वो भी सिंगल जातकों के लिए, कि भाई आप जो सिंगल जातक हैं आपके लिए ये बहुत ग्रहों के द्वारा बहुत ही अच्छा योग बन रहा है कि आप भी पसंद करेंगे और जिसको पसंद करेंगे दिल और जान से करेंगे वो भी आपको पसंद करेगा। ये तो रही एक बात। दूसरी बात, अब आप उसके साथ संबंध बढ़ाने में आगे भी जा सकते हैं। और यहाँ पर ऐसा नहीं है कि बस आपको पसंद आ गया और आपने स्टेप ले लिया आगे कि भाई चलो मुझे ये व्यक्ति पसंद है, ये मेल या फीमेल, और मैं अब इसके साथ संबंध, ऐसा भी नहीं है। रोमांटिक तो रहेंगे, ठीक है, रोमांस तो आपके अंदर रहेगा, लेकिन वहाँ पर भी पूरा आप अपना माइंड अप्लाई करेंगे, पूरा दिमाग लगाएंगे इन चीज़ों पर कि भाई ये व्यक्ति जिसके साथ मेरी दोस्ती या मित्रता मैं करने जा रहा हूँ या जा रही हूँ, ये व्यक्ति मेरे लिए कितना सही रहेगा या कितना नहीं रहेगा सही। पूरा एनालिसिस भी आप करेंगे और डिटेल में करेंगे।
लेकिन धोखा या चीटिंग का कोई ऐसा योग नहीं बन रहा है आपके केस में। तो ये जो मित्रता आप करेंगे ये आगे जा चल करके एक अच्छा और मजबूत संबंध बनेगा इसमें। दूसरी बात ये है जो मैं कहना चाहता हूँ आपसे साथ ही साथ कि देखिए, अगर आप प्रपोज भी करेंगे इस ईयर में 2024, ये तो पूरी तरह से आप सिंगल जातकों के लिए है कि अगर आप थोड़े भी एफर्ट करेंगे तो सिंगल से डबल बना देगा ये आपको। मित्र तो आपकी लाइफ में आना ही है, अब उसको आप कितना एक्सेप्ट करते हैं या नहीं करते हैं, कितना पसंद करते हैं नहीं करते हैं। यूँ तो ग्रहों का तो यहाँ तक भी सपोर्ट है, जैसा मैंने कहा भी है, कई बार कह चुका हूँ अभी भी कि आप भी पूरे रोमांस में भरपूर रहेंगे रोमांस से। तो जब खुद की अंदर से इच्छा होती है तभी ऐसी चीज़ें दिमाग में आती हैं और आगे चीज़ें चलती हैं। तो वो सब चीज़ें हैं इस ईयर में, इस वर्ष में। और यहाँ पर मैंने जैसा कहा कि अभी अगर आप प्रपोज भी करेंगे अपने मित्र को तो वहाँ से भी एक्सेप्ट आपका प्रपोजल हो जाएगा। ये भी एक बड़ी बात होती है कि भाई चलो संबंध बने रहे, मित्रता चलती रहे, लेकिन कई बार क्या होता है कि प्रपोज कर दिया आपने अपने मित्र को, अब मित्र जो है वो कहता है कि भाई मैं तो, मेरी तरफ से तो कोई प्रॉब्लम नहीं है एक्सेप्ट करने में, लेकिन अब वो मेरे जो पेरेंट्स हैं या जो मेरे फैमिली के लोग हैं उनकी तरफ से उनका कंसेंट और लेना पड़ेगा, तो वहाँ पर दिक्कत आ जाती है, या फिर स्वयं के अपने फैमिली के साथ दिक्कत आ जाती है। लेकिन मैं यहाँ पर जो देख पा रहा हूँ कि आपकी फैमिली की तरफ से भी आसानी से ही ओके हो जाएगा, कोई दिक्कत नहीं आएगा। तो ये तो थी आप सिंगल जातकों की बात। सब कुछ बहुत पॉजिटिव साइन है। अब इसका लाभ कितना और कब और कैसे लेना है ये आपको देखना है और आपको विचार करना है। हमने तो ज्योतिष के आधार पर, ग्रहों की स्थिति के आधार पर चीज़ें आपको बता दी हैं। आगे बात करेंगे कि अगर आपका लिव इन रिलेशन पहले से है आप कहते हैं, या आपका अफेयर कहीं चल रहा है, तो साथियों ये वर्ष जो है अगर आप ऐसा मान करके चल रहे हैं कि शादी विवाह का कोई योग बनेगा इस वर्ष तो हम शादी भी करेंगे, तो शादी का योग तो बनेगा वर्ष में जाकर के, लेकिन वो योग थोड़ा इस प्रकार का होगा कि उसमें थोड़ी परेशानियां, कठिनाइयां, दिक्कतें भी ज़्यादा रहेंगी। हो सकता है कि शादी का सब बातें तय हो जाएं या कुछ हो जाए, फिर कोई ऐसी अड़चन आ जाए, कोई बाधा आ जाए जिसकी वजह से वो ना होने पाए। तो ये स्थिति आपके साथ 2024 में बनने की काफ़ी संभावना बन रही है, लेकिन कोई दिक्कत नहीं है। अगर ऐसी बात है तो हम आपको बता दें कि आप अपनी मित्रता को और डे बाय डे मजबूत कीजिए। आने वाले दिनों में, आने वाले समय में ये काम आपका तय है, पक्का होना ही है। और शादी का योग आपको बिल्कुल बताएंगे, और जब जब बनेगा पूरे वर्ष में, जब हम आप हमारा मंथली राशिफल जरूर देखते रहिए, लव राशिफल, उसके द्वारा हम आपको ये जानकारी भी जरूर देंगे जिस महीने में बनेगा और जब जितने दिनों के लिए बनेगा वो सारी जानकारी आपको देंगे। तो साथियों, ये जो मैंने अभी आपको बताया कि लव अफेयर को लेकर के, तो ये इसका भरपूर एंजॉय करने वाले हैं वर्ष 2024 में। अपनी इस मित्रता का अपने मित्र के साथ भरपूर एंजॉय करेंगे और आपस में आपका तालमेल बहुत अच्छा बना रहेगा। किसी प्रकार का कोई झगड़ा नहीं, कोई झंझट नहीं, कोई एक दूसरे से किसी प्रकार की कोई टेंशन नहीं, आपस में बहुत अच्छा चलने वाला है तालमेल आपकी मित्रता का। आगे बात करते हैं कि भाई विवाहित जीवन कैसा रहने वाला है। विवाहित जीवन अच्छा रहेगा, किसी प्रकार की कोई ज़्यादा समस्या नहीं है। बस ये है कि जो आपका जीवन साथी है उसकी आपको थोड़ा सा सेहत का ध्यान रखना होगा, सेहत के विषय में सोचना होगा, विचार करना होगा। आगे बात करते हैं आपके लिए कि भाई जो हमारे मित्र हैं कर्क लगन राशि के, उनका पारिवारिक संबंध कैसे रहेंगे, परिवार के साथ संबंध कैसे रहेंगे। और परिवार के साथ तो चलिए वो तो बताएंगे ही, साथ में एक्स्ट्रा मैरिटल अफेयर वाली स्थिति कैसी रहेगी इस वर्ष 2024 में कर्क लगन राशि की, कि अगर आप विवाहित हैं और विवाहित होने के बाद आपका ये मानना है कि भाई हमारा कहीं पर पहले से रिलेशन चल रहा है, तो उसके हालात कैसे रहेंगे, ये भी आपको बताना चाहते हैं। उसी के वजह से परिवार के साथ भी संबंध बनते हैं और बिगड़ते हैं, उसी के वजह से ये भी एक मेन कारण होता है कई बार कि एक्स्ट्रा मैरिटल अफेयर्स को लेकर के परिजनों के साथ रिलेशन खराब हो जाते हैं, परिजन नाराज हो जाते हैं इन बातों को लेकर के, और भी बहुत चीज़ें होती हैं लाइफ में। तो साथियों बताना चाहते हैं कि अगर आपका भी कोई कहीं पर ऐसा है, आप ये मानते हैं कि मेरा भी कहीं एक्स्ट्रा मैरिटल अफेयर है, तो इस वर्ष 2024 में आपके लिए कैसा रहने वाला है, तो मैं आपसे यही कहना चाहता हूँ कि देखिए ये संबंध तो रहेंगे, लेकिन इन संबंधों का उतना एंजॉय आप 2024 में नहीं कर पाएंगे जितना आप सोच रहे हैं, जितना मान करके चल रहे हैं, उतना नहीं कर पाएंगे। हालांकि हालांकि यहाँ पर आपकी इच्छा तो बहुत रहेगी कि आप अपने उस मित्र के साथ काफ़ी घुल मिलें और उस मित्रता का लाभ लें, उसको एंजॉय करें उस मित्रता को, लेकिन कहीं ना कहीं कोई ना कोई ऐसी बाधा परेशानी ज़रूर आती रहेगी कि जिसके वजह से आपको वहाँ पर ब्रेक लगाना पड़ेगा अब, या फिर पीछे को विड्रॉ करना पड़ेगा। विड्रॉ भी करना कर सकते हैं कि कुछ समय के लिए कि चलो भाई अभी हालात थोड़ा फेवर में नहीं है तो अभी थोड़ा सा शांति के साथ टाइम निकालते हैं, ये भी स्थिति रहेगी। अब आते हैं अंत में नो कॉन्टैक्ट सिचुएशन को लेकर के कि आपका जो नो कॉन्टैक्ट सिचुएशन है कर्क लगन राशि के जातकों का, वो कैसा रहेगा।
साथियों, बताना चाहेंगे कि देखिए, नो कॉन्टैक्ट सिचुएशन में अगर आप चल रहे हैं तो 2024 में इस बात की बहुत अच्छी संभावना है कि आप और आपके मित्र के बीच में चीज़ें जो कन्फ्यूज़न है या जिन चीज़ों को लेकर के आपको एक दूसरे से शिकायतें हैं, वो चीज़ें दूर होंगी और आप एक दूसरे के करीब आएँ। इस बात की संभावना बहुत अधिक है। और अगर आप कोशिश करेंगे अपनी एक पॉजिटिव अप्रोच के साथ रखते हुए, तो निश्चित रूप से उधर से भी आपको एक अच्छा और पॉजिटिव रेस्पॉन्स ज़रूर मिलेगा। 2024 इस बात के लिए आपको जो ग्रह की स्थिति देख पा रहे हैं हम ग्रहों की 2024 में कर्क लगन राशि के जातकों के लिए, तो उसमें तो यही संकेत मिल रहे हैं कि अगर आप कोशिश करेंगे तो ये चीज़ जो है, आप अपनी नो कॉन्टैक्ट वाली जो सिचुएशन आपके जीवन में बन गई है, इसको आप दूर कर सकते हैं अगर आप चाहेंगे तो, क्योंकि आपके मित्र की तरफ से भी पॉजिटिव साइन आपको मिलेगा। तो जब दोनों तरफ से चीज़ें सही होती हैं तो समस्याएं अपने आप ख़त्म हो जाती हैं, या फिर थोड़े से प्रयास करने पर समस्याओं का सम, समापन हो जाता है। तो यहाँ पर यही सब चीज़ें, इस तरीके की चीज़ों के संकेत मिल रहे हैं आपके केस में कर्क लगन राशि के जातकों के लिए। तो मेरे प्रिय साथियों, ये था आप कर्क लगन राशि के जातकों का वार्षिक लव राशिफल 2024 का। तो अब हम अपने इसी जो कर्क लगन राशि के जातक हैं उनके साथ इस चर्चा का तो समापन हमने कर दिया है और अपनी वाणी को भी अब हम यहाँ पर विराम देना चाहेंगे और अपने आप सभी प्रियजनों से जो हमारे श्रोतागण हैं, दर्शकगण हैं, उनसे इजाज़त चाहेंगे। तो इसी के साथ आप सभी का सहृदय बहुत बहुत धन्यवाद। जय माता दी।